नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं India twenty four seven और मैं हूं आपके साथ अजीत। देखते हैं खबर दुनिया की और शुरुआत Brazil की खबर से। Brazil की एक जेल में दो गुटों के बीच खूनी झड़प में साठ लोगों की मौत हो गई है। ये झड़प अमेजन शहर की जेल में हुई। आखिरकार गैंगवॉर की वजह क्या थी, वो देखिए इस रिपोर्ट के जरिए।
दुनिया की सबसे खतरनाक जेल में सबसे बड़ी झड़प। तस्वीरें Brazil की सबसे खतरनाक जेल की है, जहां दो गुटों में खूनी संघर्ष हुआ है। रविवार शाम अमाजोनेस राज्य के मनाउस की जेल में जो कुछ हुआ उससे पूरा Brazil सख्ते में है। ड्रग माफियाओं के बीच ऐसा टकराव हुआ कि इसमें एक या दो नहीं बल्कि साठ लोगों की मौत हो गई। आठ घंटे तक चली इस खूनी झड़प में ड्रग माफिया भिड़ते रहे, लेकिन जेल के अफसर तमाशबीन बने रहे। आठ घंटे तक कैदी हथियारों का इस्तेमाल करते रहे, लेकिन उन्हें रोकने वाला कोई नहीं था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गैंगवार साओ पाउलो के फर्स्ट कैपिटल कमांड यानी पी सी सी और लोकल क्रिमिनल्स के बीच ड्रग्स को लेकर हुई। पुलिस के मुताबिक दंगे के दौरान बहत्तर कैदियों और कुछ पुलिस वालों को बंधक भी बना लिया गया था। ड्रग्स को लेकर ये लड़ाई घंटों चली, जिसमें कई कैदियों की मौत हो गई। घटना के बाद कई लाशें एक दूसरे के ऊपर पड़ी हुई देखी गई। हालांकि मीडिया को जेल के अंदर की तस्वीरें लेने से रोक दिया गया। Brazil की तकरीबन सभी जेलों को दुनिया में सबसे खराब जेलों में गिना जाता है। यहाँ की हर जेल में कैपेसिटी से कई गुना कैदी रखे जाते हैं, जिनमें ज्यादातर ड्रग माफिया और ड्रग एडिक्ट होते हैं। यहाँ जेलों में दंगे होना कोई नई बात नहीं। साल उन्नीस सौ बानवे में साओ पाउलो की जेल में दंगा हुआ था, इसमें एक सौ ग्यारह कैदी मारे गए थे। इधर Brazil की जेल में कैदियों के बीच हुई खूनी झड़प और मारपीट पर कई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने Brazil सरकार की आलोचना की है और जेल की सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। Bureau report, India twenty four seven.
उधर हांगकांग में एक बार फिर आजादी की मांग तेज हो गई है। चीन के खिलाफ लोग सड़कों पर उतर आए और लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं चीन ने यह कहा है कि वो हांगकांग का इस्तेमाल राजनीतिक अस्थिरता के लिए नहीं होने देगा।
चाइना के खिलाफ गुस्से में है हांगकांग, क्योंकि हांगकांग को चाहिए चाइना से आजादी। प्रदर्शन की ये तस्वीर हांगकांग की है, क्योंकि हांगकांग को आजादी चाहिए। नए साल की शुरुआत हांगकांग में हंगामे के साथ हो रही है, क्योंकि हांगकांग के लोगों को चाइना से मुक्ति चाहिए। एक देश और दो नीति की पॉलिसी में फंसे चाइना और हांगकांग के रिश्ते एक बार फिर ब्रेकअप की तरफ बढ़ते दिख रहे हैं। हांगकांग में हजारों लोग लोकतंत्र की मांग को लेकर सड़क पर उतर आए हैं, खासतौर पर वो छात्र जो अब आजाद हांगकांग में अपना भविष्य बनाना चाहते हैं। जिस वक्त चीन अपना पैंसठवां राष्ट्रीय दिवस मना रहा था, ठीक उसी वक्त हजारों लोग हांगकांग की आजादी की मांग कर रहे थे। शहर के मुख्य जगहों पर चीन विरोधी हजारों लोग जुट गए। देखते ही देखते हांगकांग में जारी लोकतंत्र समर्थकों का प्रदर्शन शहर के कुछ और हिस्सों में फैल गया।
नए साल में हम उम्मीद करते हैं कि हमारा अपना मुख्य चुनाव आयुक्त होगा। हमें उम्मीद है कि नया लीडर चुनाव सुधारों के बारे में सोचेगा और हमें हमारा वोट देने का हक दिलाएगा।
मैं यहाँ पर हूँ क्योंकि मुझे हांगकांग में कई तरह की दिक्कतें पेश होती हैं, जिसके कारण मैं प्रदर्शन कर रही हूँ और अपनी आवाज़ उठा रही हूँ।
प्रदर्शनकारियों ने धमकी दी कि अगर उनकी मांग को चीन ने नहीं माना तो वो अपना विरोध प्रदर्शन और तेज कर देंगे, साथ ही सरकारी इमारतों पर कब्जा भी कर लेंगे। दरअसल चीन ने हांगकांग की आजादी की मांग का समर्थन करने वाले चार सांसद को अयोग्य ठहरा दिया था, जिसके बाद से हांगकांग में विरोध प्रदर्शन तेज हो गया है।
चार सांसद अयोग्यता का सामना कर रहे हैं। इन लोगों को करीब एक लाख वोटर्स ने चुना है और अब सरकार की इस बेतुकी कार्रवाई ने हांगकांग के लोगों के अधिकार छीन लिए हैं।
मुझे डर है कि सरकार उन लोगों को उनके अधिकारों से वंचित कर रही है, लेकिन वो नहीं जानते हैं कि उन्हें कैसे विरोध करना है। वो बाहर आकर इसका विरोध नहीं करते, इसलिए मैं डरा हुआ हूँ। लेकिन मुझे उम्मीद है कि भविष्य में या इस प्रदर्शन के जरिए हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बाहर लाएंगे और सरकार के रवैये के खिलाफ विरोध दर्ज कराएंगे।
वहीं चीन ने कहा है कि वो हांगकांग का इस्तेमाल अपने खिलाफ या राजनीतिक अस्थिरता पैदा करने के लिए नहीं होने देगा। हांगकांग के चीन में लियासोन ऑफिस के चीफ झांग जियोमिंग ने एक इंटरव्यू में कहा कि चीन के नेता लगातार हांगकांग में आजादी की मांग को लेकर प्रदर्शन पर चिंतित हैं। किसी को भी ऐसा कुछ भी करने की इजाजत नहीं है जो देश की संप्रभुता या सुरक्षा को नुकसान पहुंचाए। किसी को भी केंद्र सरकार के अधिकार या हांगकांग के मूल कानून को चुनौती देने का अधिकार नहीं है।
आपको बता दें कि हांगकांग से चीन की मौजूदगी खत्म करने की मांग साल दो हज़ार चौदह से ही हो रही है। इस दौरान लोकतंत्र के समर्थन में व्यापक आंदोलन चलाया गया था। साल दो हज़ार सोलह की शुरुआत में दो सांसदों ने शपथ ग्रहण के दौरान हांगकांग की आजादी की मांग उठाई थी, जिसके बाद उनकी शपथ को अमान्य करार दे दिया गया था। फिलहाल चीन ने अगर जल्द ही हांगकांग की आजादी को लेकर कोई कदम नहीं उठाया तो आने वाले समय में यह मुद्दा उसके गले की हड्डी बन सकता है। International desk, India twenty four seven.
दरअसल आपको बताएं कि हांगकांग एक व्यापारिक बंदरगाह के रूप में आबाद था। अठारह सौ बयालीस में हांगकांग यूनाइटेड किंगडम का विशेष उपनिवेश बन गया। उन्नीस सौ तिरासी में इसे एक ब्रिटिश निर्भर क्षेत्र के रूप में पुनर्वर्गीकृत किया गया। उन्नीस सौ सत्तानवे में चीन को संप्रभुता हस्तांतरित कर दी गई। अपने बंदरगाह के लिए मशहूर हांगकांग की पहचान एक ऐसे महानगरीय केंद्र के रूप में बनी जहां के खाने, सिनेमा, संगीत और परंपराओं में पूर्व में पश्चिम का मिलन होता है। शहर की आबादी पचानवे फीसदी हान जाति के और अन्य पांच फीसदी हैं। सत्तर लाख लोगों की आबादी और एक हजार चौवन वर्ग किलोमीटर जमीन के साथ हांगकांग दुनिया के सबसे घनी आबादी वाले क्षेत्रों में से एक है। और चलिए अब बात करते हैं इराक की राजधानी बगदाद की, जो एक बार फिर बम धमाके से दहल उठा। बगदाद में एक आत्मघाती बम धमाका हुआ। कार में सवार हमलावर ने खुद को भी बम से उड़ा लिया। इस धमाके में तीस से ज्यादा लोगों की मौत हो गई, जबकि कई घायल हुए। एक हफ्ते के अंदर बगदाद में यह दूसरा बम धमाका है।
धमाके से फिर दहला इराक। बगदाद में हुआ आत्मघाती हमला, कार में आया बेगुनाहों का कातिल। इराक की राजधानी बगदाद एक बार फिर बम धमाके से दहल उठी। बगदाद में एक आत्मघाती हमलावर ने भीड़ भाड़ वाले इलाके में कार समेत खुद को उड़ा लिया। धमाके के बाद चारों तरफ धुआं छा गया, कोई किसी को देख नहीं सकता था, लेकिन रोने और चिल्लाने की आवाज साफ सुनी जा सकती थी। धमाके का धुआं जैसे ही साफ हुआ और जो तस्वीर सामने आई उसने सभी के रोंगटे खड़े कर दिए। चारों तरफ या तो लाशें बिछी थीं या फिर लोग घायल हालत में थे। इस कार ब्लास्ट में तीस से ज्यादा लोगों की मौत हो गई और दर्जनों लोग बुरी तरह से घायल हो गए। आनन फानन में घायलों को पुलिस की मदद से अस्पताल में भर्ती कराया गया। मारे गए लोगों में कई ऐसे मजदूर शामिल हैं जो रोजाना की तरह काम की तलाश में बगदाद के सदर बाजार में खड़े थे। पुलिस के मुताबिक बगदाद में पिछले तीन दिनों में ये दूसरा बड़ा धमाका है।
इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह बगदाद के भीड़भाड़ वाले बाजार में धमाका, सत्ताईस लोगों की मौत। नौ जून दो हज़ार सोलह बगदाद के पास दो बम ब्लास्ट, तीस लोगों की मौत। सत्रह मई दो हज़ार सोलह बगदाद में ही चार बम ब्लास्ट, उनहत्तर लोगों की मौत। ग्यारह मई दो हज़ार सोलह बगदाद में कार बम ब्लास्ट में तिरानवे लोगों की मौत। एक मई दो हज़ार सोलह साउथ सिटी समावा में दो कार बम ब्लास्ट, तैंतीस लोगों की मौत। इराक में अब तक हुए ज्यादातर हमलों के पीछे I S का ही हाथ रहा है। इराक के कई इलाकों में आतंकी संगठन I S का कब्जा है। इराकी सेना और I S आतंकियों के बीच सालों से लड़ाई चल रही है, इसलिए यह अंदेशा जताया जा रहा है कि इस हमले के पीछे I S का ही हाथ है। हालांकि I S ने अभी तक इसकी जिम्मेदारी नहीं ली है। International desk, India twenty four seven.
और इधर टर्की के इस्तांबुल में हुए हमले के मामले में पुलिस ने एक संदिग्ध की तस्वीर जारी की है। हालांकि अभी संदिग्ध पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। पुलिस इस मामले में अभी तक आठ संदिग्धों को वैसे गिरफ्तार कर चुकी है। हमले की जिम्मेदारी आतंकी संगठन I S ने ली है। आपको बताएं कि भीड़ भाड़ वाले क्लब में, भीड़ भाड़ से भरे क्लब में नए साल का जश्न मना रहे लोगों पर एक शख्स ने फायरिंग की थी, जिसमें उनतालीस लोगों की मौत हो गई थी, जिसमें चौबीस विदेशी भी थे। इनमें से दो भारतीय भी शामिल थे। हमले के बाद अफरा तफरी मच गई थी और हमलावर भी इसी भगदड़ का फायदा उठाकर फरार होने में कामयाब रहा था। वहीं I S के आतंकी अब ब्रिटेन को निशाना बनाने का प्लान बना रहे हैं। दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकी संगठन ने ब्रिटेन में व्यापक तौर पर लोगों की हत्या की साजिश रची है और इसके लिए वे केमिकल हथियारों के इस्तेमाल की योजना बना रहे हैं।
I S I S का नया गेम प्लान क्या है? ब्रिटेन पर क्यों हमले की फिराक में है I S I S के आतंकी? सीरिया और इराक में आतंक मचाने के बाद अब I S I S का नया गेम प्लान तैयार हो चुका है। सीरिया को कब्रगाह में तब्दील करने वाले I S I S के आतंकियों ने अब ब्रिटेन में हमले की साजिश रची है। दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकी संगठन ने ब्रिटेन में व्यापक तौर पर लोगों की हत्या की साजिश रची है और इसके लिए वो केमिकल हथियारों का भी इस्तेमाल की योजना बना रहा है।
एक अंग्रेजी अखबार को दिए इंटरव्यू में ब्रिटेन के मंत्री बेन वॉलिस ने बताया है कि यू के के खुफिया विभागों ने इस बात के लिए आगाह किया है और I S I S के इस गेम प्लान से इससे निपटने की तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। उन्होंने कहा है कि I S I S के सीरिया और इराक में केमिकल हथियारों के इस्तेमाल की बात सामने आ चुकी है और अब इस बात की भी पूरी आशंका है कि आतंकी संगठन ब्रिटेन में भी इन हथियारों का इस्तेमाल करना चाहता है। सीरिया में इस्लामिक स्टेट ने कितनी तबाही मचाई है, ये तस्वीरें देखकर साफ बयां हो रहा है। ये तस्वीरें सीरिया के अलेप्पो शहर की हैं, जो आज बर्बादी की एक जिंदा मिसाल है। तस्वीरों में दिखाया गया है कि किस तरह से I S I S ने इस शहर को बर्बाद किया है। मार्च दो हज़ार ग्यारह में सीरिया का होम्स सबसे पहला शहर बना जहां असद सरकार के खिलाफ I S I S की बगावत का बिगुल बजा। I S I S के आतंकियों की ये तस्वीरें आज पूरी दुनिया के जहन में ताजा हैं। हालांकि I S I S से निपटने के लिए ब्रिटेन सरकार किस तरह की रणनीति अपनाती है, ये तो वक्त ही बताएगा। Bureau report, India twenty four seven.
उधर बीस जनवरी को अमेरिका के इलेक्ट प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की ओथ टेकिंग सेरेमनी है और इस सेरेमनी में चार चांद लगाने के लिए ट्रंप की टीम ने कई स्टार्स और ग्रुप को सिलेक्ट कर रखा है। लेकिन इसी समारोह में गाने से एक सिंगर ने इनकार कर दिया है और अपना इस्तीफा तक सौंप दिया है। देखिए क्यों।
जिसके सिर पर सजेगा यू एस का ताज, जिसके पास होगी दुनिया बदलने की ताकत, उस ट्रंप को किसने कहा ना? सुपर पावर अमेरिका के इलेक्ट प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को पूरी दुनिया अब स्वीकार कर रही है, लेकिन एक शख्स है जिसे अब भी ट्रंप मंजूर नहीं और इसलिए इस शख्स ने ट्रंप की गुजारिश को सिरे से खारिज कर दिया है। बीस जनवरी को इलेक्ट प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की ताजपोशी होनी है और इसी ताजपोशी के इवेंट के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने मॉर्मन टैबरनेकल क्वायर ग्रुप को सिलेक्ट किया है, लेकिन इसी ग्रुप की एक मेंबर जेन चैम्बरलेन ने डोनाल्ड ट्रंप के लिए गाने से इनकार कर दिया है। उन्होंने साफ कह दिया है कि ट्रंप के लिए समारोह में गाने का मतलब तानाशाही रवैये का समर्थन करना है। इसके साथ ही उन्होंने क्वायर ग्रुप के प्रेसिडेंट को अपना इस्तीफा भी सौंप दिया।
जेन ने अपने फेसबुक पोस्ट में लिखा,
मैंने खुद से कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैंने महसूस किया कि मैं इंसान और भगवान में फ़र्क कर सकती हूँ। मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि हिटलर पर फूल नहीं चढ़ाऊंगी। ये भी तय है कि मैं ट्रम्प के लिए नहीं गाऊंगी।
डोनाल्ड ट्रंप ने खुद इस सेरेमनी के लिए मॉर्मन टैबरनेकल क्वायर ग्रुप को चुना था और यह ग्रुप भी खास है। इससे पहले ये मॉर्मन टैबरनेकल क्वायर ग्रुप उन्नीस सौ नवासी में जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश, उन्नीस सौ पैंसठ में लिंडन जॉनसन, उन्नीस सौ उनहत्तर में रिचर्ड निक्सन के शपथ ग्रहण समारोह में गाना गा चुका है। क्वायर ने दो हज़ार एक में जॉर्ज डब्ल्यू बुश, उन्नीस सौ नवासी में जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश और उन्नीस सौ इक्यासी में रोनाल्ड रीगन के लिए इनॉग्रल परेड के रूप में परफॉर्म किया था। खबर है कि कई यू एस सेलिब्रिटीज ने इस मौके का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया है, लेकिन मिस इंडिया का खिताब जीतकर बॉलीवुड की राह पकड़ने वाली एक्ट्रेस मनस्वी ममगई डोनाल्ड ट्रंप के इस खास मौके को यादगार बनाने के लिए वहां परफॉर्म करने वाली हैं। बहरहाल ट्रंप या उनकी टीम की ओर से अब तक इस सिंगर की ना को लेकर कोई रिस्पांस नहीं आया है। International desk, India twenty four seven.
Titanic पानी पर चलता एक पूरा शहर था। टाइटैनिक बनने के बाद ये कहा गया था कि ये जहाज कभी डूब नहीं सकता है, लेकिन अपने पहले ही सफर पर यह पानी में समा गया था। इसके डूबने के बाद से ही अब तक इसके पीछे की कई वजहें सामने आई थीं, लेकिन अब एक और नई थ्योरी सामने आई है। एक सौ चार साल बाद क्या वाकई टाइटैनिक के डूबने की असल वजह अब सामने आई है?
एक सौ चार साल बाद उठा पर्दा, समंदर के सिकंदर के अंत का राज। आइसबर्ग नहीं तो टाइटैनिक को किसने डुबोया? समुद्र पर जीता जागता एक शहर था वो, समंदर की जान और अमीरों की शान था वो। समंदर का नायाब अजूबा जिसे कभी डूबना नहीं था, लेकिन वो डूब गया। उस अजूबे का नाम टाइटैनिक है। समंदर का सिकंदर टाइटैनिक, जिसे साल उन्नीस सौ बारह में उसी समुद्र ने ली लिया, लेकिन एक सौ चार साल बाद अब the great ship Titanic की मौत के राज से पर्दा उठ गया है।
दुनिया का सबसे मशहूर जहाज टाइटैनिक के डूबने की वजह वो आइसबर्ग नहीं बल्कि कुछ और है। समंदर का सिकंदर टाइटैनिक आइसबर्ग के टकराने की वजह से नहीं बल्कि आग की वजह से डूब गया। ये दावा एक्सपर्ट्स की एक टीम ने किया है। अप्रैल उन्नीस सौ बारह में न्यूयॉर्क के लिए रवाना हुआ टाइटैनिक अटलांटिक महासागर में डूब गया था। पंद्रह सौ से ज्यादा यात्रियों की इस हादसे में मौत हो गई थी। अभी तक यह माना जाता रहा है कि टाइटैनिक समुद्र के सतह के नीचे बने एक आइसबर्ग के साथ टकराकर डूब गया था। अब शोधकर्ताओं ने कहा है कि टाइटैनिक के बॉयलर रूम में तीन हफ्तों तक आग लगी हुई थी और किसी ने भी इस पर ध्यान नहीं दिया। इसी आग की वजह से जहाज क्षतिग्रस्त हो गया था। फिर जब सफर के दौरान आइसबर्ग के साथ इसकी टक्कर हुई तो कमजोर होने की वजह से वो डूब गया। टाइटैनिक पर बनी इस documentary Titanic the new evidence में लोकप्रिय आयरिश पत्रकार और लेखक सेनल मनौली ने दावा किया है कि उन्होंने जहाज के मुख्य इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स की ओर से ली गई तस्वीरों को तीस सालों तक स्टडी किया। मलौनी का कहना है कि साउथैम्पटन की तरफ जाने से पहले की तस्वीरों में पतवार के दाहिनी ओर तीस फुट लंबे काले निशान देखे गए। ये निशान जहाज की लाइनिंग के उस हिस्से के ठीक पीछे हैं जहां आइसबर्ग टकराया था। दावा है कि आग की वजह से जहाज का तापमान एक हज़ार डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। इसके बाद जब टाइटैनिक आइसबर्ग से टकराया तब तक आग के कारण स्टील से बना इसका बेस काफी कमजोर हो गया था, जिसकी वजह से आइसबर्ग के साथ टकराने पर जहाज की लाइनिंग टूट गई।